हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझने वाले हैं Class 2nd की worksheet number 91, जो कि 16 october 2021 की worksheet है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों English. सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। ठीक है बच्चों, चलिए इस worksheet को स्टार्ट करते हैं। Good morning lovely students, I hope you are healthy and fit. मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी काफ़ी ज़्यादा स्वस्थ होंगे और फिट होंगे। Let's recall the poem Zoo Manners and tick the correct question. यहाँ पे हमें कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं और इनके आंसर हमें टिक करके बताने हैं, यानी जितने भी ऑप्शंस हैं उनमें से सही ऑप्शन पे सही का निशान लगाना है। ठीक है बच्चों, देखिए क्वेश्चन नंबर 1 है, what does the camel have on its back. Camel की पीठ के ऊपर जो उ-, उभार होता है उसे क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं हम्प। इसका मतलब ऑप्शन सी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which animal lives under the water, यानी इन तीनों में से कौन सा ऐसा एनिमल है जो पानी के अंदर रहता है? क्या लॉयन पानी के अंदर रहता है? नहीं। क्या पैरट लायन, अ, पानी के अंदर रहता है? नहीं। क्या फिश पानी के अंदर रहती है? तो हाँ, ऑप्शन बी सही आंसर आ जाएगा। Next question, what is the rhyming word for can? Can के लिए राइमिंग वर्ड हम क्या लिखेंगे? कैन का राइमिंग वर्ड हो जाएगा मैन। ठीक है, can man. D option, D question है, we should always treat the animals with, हमें दूसरे जानवरों के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए? क्या एंगर यानी गुस्से से, हेट यानी नफरत से, या प्यार से? तो, अ, करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी लव, कि हमें दूसरे जानवरों को प्यार के साथ ट्रीट करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है सॉल्व the riddle. यहाँ पे एक पहेली दे रखी है जिसको हमें सॉल्व करना है। I can swim, मैं स्विम कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, मतलब मैं तैर सकती हूँ। And dive in water. I have wings, मेरे पंख हैं। आई क्वैक यानी मेरी आवाज़ क्वैक क्वैक है। Who am आई, मैं कौन हूँ? तो जो पानी के अंदर डाइव कर सकता है और स्विम कर सकता है और जिसके पंख भी होते हैं और जो क्वैक क्वैक करता है वो है डक, यानी ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट पार्ट है what is the name of the place where animals, reptiles and birds are kept and you can visit it to see the animals, reptiles and birds. तो उस प्लेस का हमें नाम बताना है जहाँ पे सारे एनिमल्स, रेप्टाइल्स और बर्ड्स को रखा जाता है और जहाँ हम इन्हें देखने के लिए विजिट भी कर सकते हैं। क्या ये सारी चीज़ें हॉस्पिटल में होती हैं? नहीं। क्या स्कूल में होती हैं? नहीं। पर क्या इन्हें जू में रखा जाता है? तो हाँ, इसको जू में रखा जाता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी जू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है G G part, the opposite of laugh is. Laugh का मतलब होता है हंसना, इसका ऑपोजिट क्या होता है? क्राई। क्राई मतलब रोना, यानी ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अब आपके पेरेंट्स के लिए यहाँ पे सुझाव है कि बच्चों को पक्षियों के घर की बालकनी, आंगन, छत पर उनका खाना और पीने के लिए पानी रखने के लिए प्रोत्साहित कीजिए। तो बच्चों, आप अपनी छत पे, बालकनी में या अपने घर के आसपास ऐसी जगह जहाँ पर पक्षी आते हैं वहाँ पे उनके खाने के लिए कुछ बीज, कुछ खाना रख सकते हैं और पीने के लिए छोटे से कटोरी या किसी चीज़ में पानी रख सकते हैं, जिससे उन पक्षियों को भी उनका खाना और पानी मिल सके। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी English की वर्कशीट। I hope आपको ये वर्कशीट अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.